आनूप लिव, गांद सुगांद अवेस मचावा, सुख सागर चरनार बिन्द, सुख संपट विच सहज समावा, गुर्मुख सुख्फल पिरम रस, देहे बिदेहे परंपद पावे, साद संगत मिल अलख लखावे, वाहि गुर्जी का खलसा, वाहि गुर्जी की फते, परम सन्मान जोग, हाजरा, हजूर, जहरा, जहूर, सरबकला, परपूर, चवर, शतर, तखद दे मालक, कांतन साहिब, सिरी गुरुगरंज साहब, महराजी दे, पावन दरबार दियां हाजरियां पर दे गुरुग, यारे सत्संगी जनो, आप जी ने सत्कार जो, पाईसाब जी पासूं, सरवन कीता है, कि पहले प्रकाश दे हाडे नो मुखरख दियां, आप संगता लई समागम उली के गए ने, ते पिछले कई दिनातों, आप संगता दे नाल, ए विचारां, गाहे बगाहे, सत्कुर सक्षे पाश्शा सिरी गुरु गुर्ण साब जी दे परकाश पुरब्दे मुतलक कीतियां जा रही हैं, क्योंकि ए जी ड़ा पहला परकाश है, पामे सोला सो चार इस्री भी दे विच होया, पर तकरीबन तांतन साहिब सिरी गुरु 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 सिंग जी महराज तक, जिस विले नदेड़ दी तर्ती ते, स्तारा सो आठधा समाज इन्हों इत्हासकार लिख दे ने, उस समेदे विच तांतन साहिब सिरी गुरु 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 सिंग महराजी ने मथा ठेक के, क्योंकि एक दो वरी वड़े कारज हो, इन्हें बीढ साहिव दे, एक कारज गुरु अर्जन सिंग महराजी ने कराया, जिस कारज नो पाई गुरु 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 जी तो लखवाया गया, ते दूसरा कारज, तांतन साहिब स्री गुरु गोबिन सिंग महाराज जी वलों साबों की तलवंडी विखे मालवेदी तर्थी जिते अज तखत साब मौजूद है दमदमा साब उस तर्थी ते गुरु गोबिन सिंग साब महाराज जी ने पाईसा पाईमनी सिंग जीतों ए गुरु गरंज साव जी दियां बीड़ा नो तियार करवाया ओथे ही नाल बाबा दीव सिंग जी दा वी जिकर मिल दै और गुरु अरजन साव महराजी तो ए प्रशन भी होया सी कि साहिब जी तुसी ए पोथी परमेशर का थान साच दित्ता ते है पर एदे अर्थ एदे अर्थ भी दसो पर गुरु अर्जन साव महराजी ने क्या सी कि एदे अर्थ कदी भी पूरन रूप दे विच एक तर्ती एक समय दे विच एक मनुख दी सीमित मत दे विच लजाके कदी निकीते जा सकदे रहेंदी दुनिया तक जिननी समय तक इस तर्ती इस श्रिष्टी रहेगी उन्हें चिर तक आन वाले सेख आन वाले इस मनुखी अब लाशी जेडे ने साच दे ओ गुरू के शबद अर्थ उस समय दे अनुसार कर दे रहने के क्योंकि एस सीमित नहीं है और ए बाणी आद वी है मद वी है पूरण वी है अंत वी पूरण है इस करके एदे सीमित आर्थ नहीं कीते जान के गुरू गोविन सिंग साब महाराजी नो फिर ए प्रशन होया क्योंकि उस बीड साब दे वेच उस बीड वेच कुछ कुछ शबद जेडे गुरू अर्जिन साब महाराजी ने लिखे ते उस तो बार ने अईथों तक कि कुछ बीडा दे दर्शन कीते है मीरा दा भी कईया ने कई खारी बीडा चे शबद प्या होया कई बीडा दे वेच पाठशाई छेवीना सिर लेक लाके भी शबद प्या होया कई बीड साब ने पर ए अजदा विशा नहीं है सिर्फ विशे दे विच गाल करा कि शबद दे अर्थ गुरू गोबिन सिंग महाराजी ने साबो की तलवंडी ते जद ए वड़ा कारज करवाया क्योंकि मीणिया ने राम राइया ने ए शबदा दी बीड जड़ी गुरू अर्जन साब जी तों गाहे बगाहे पौंची सी एनू देन तो मना करता गुरू गोबिन सिंग महाराजी ने ए आप फिर अपनी जुगत दे नाल उस सुर्थ दे नाल पहिला ते कई तिहासकार एवी लिखदे ने कि सिखानू हुकम भी होया कि जिना जिनानू बाणी कंठ है ओ बाणी कंठ कराए जिना कुल गुरू नानक साब जी दे सच्चे शबद ने गुरुआ दे पर एए इनावड़ा कारज किस्ता कठा होना सी एए सुर्थ दे शबदे मेलतों गुरु गोविन सिंग महराज जी ने एए पूरन तौर ते जिन्नू आपा संपादना कहिए जिन्नू आपा संपूरन ता कहिए समपूरं ता गुरु गोबिन सीग महराज जी ने गुरु ते एक बादूरसाफ जिदा शवद जिड़े बाणी सी जयजबंती कती माराग पाके की ती होन उच्छे सिख़्ा ने परशण कीता की अर्थ गुरु गोबिन सीग महराज जी ने सिर क्या कि ए तुर्की बाणिया है जी अज एदे अर्थ कारते जान ते हो सगद है रहें दी दुनिया तक लोकी ए सोचन की एदे एही अर्थ ने पर गुरू गोबिन सिंग साव केंदे पलेो एदे अर्थ असीम ने एदे असीम ने आप अपनी बुध है जेती कोई इनू दुखानू मिटा होन वस्ते पड़ेगा कोई इनू दातां दी प्रापती वस्ते पड़ेगा कोई इनू परमात्मा दे विच एक मिक होन लई पड़ेगा ते कोई इनू अपनी होमेनू खत्म करके बिल्कुल हरी प्रबु दा रूप होनवस से पड़ेगा गुरु साब ने एवी दाद दिती आपा हुने पड़के हटेया खड़क केत में शरन ते आरी आप हाथ दे लेहो आरी सरब छोर मोहो सहाई दुष्ट दोख ते लेहो बचाई पहली गल ते दुष्ट ते दोख ए दोख कीने हुन पज़ दोखाँ दा गल कीता शबद दे वेच की ऐसो गुण मेरो प्रबजी कीन पज़ दोख और अहंग रोग एह तन ते सगल दूर कीन हुन पज़ दोख विदवान पामे केंदे रहें काम करोद लोग मों अहंकार पर ए पाँज दोख काम करोद लोग मों अहंकार नी जे पाँज दोख काम करोद लोग मों अहंकार हुन दे ते फिर महाराज नूँ अहंग रोग दुबारा ना लिखना पैंदा पाँज दोख येदा मतलब वखरे ने पंज दोख ने जेड़े पंजा तत्ता दा सरीर बनेया है इना पंजा तत्ता नूँ जद आपा वाशनावादे विच गरस्त कार लेंदेया ते एही पंज तत्त दोख बाण जन्दे ते छेमा आंग रोग है जेड़ा सारे यां दिनाल चिंबड़या होया है जिननू दीरग रोग भी क्या माराजी ने दीरग रोग साबतों डड़ा साबतों खतरनाग ते इस रोग नूँ ते एह पंज दोख नूँ पंज दोख की जेड़े दीजा दे बेसिक फाइव एलिमेंट्स through which the whole universe came into creation, came into existence that is also known as the manifestation of ultimate reality वाई गुरू कि एना पंजा तत्ता तो ए सारी स्रिष्टी बणी एना पंजा तत्ता तो ए सरीर बणी आ पर गुरू साब केंदे ए पंज तत्त विगाड ले गए ने ताहिए गुरू गोविन सिंग महाराजी केंदे दुष्ट दोखते लिहुब चाई ए दुष्ट करते मनुखने ए दुष्ट नहीं सन ए दोख बाणगे किदे करके आहंग रोग करके हुन एनू मिटाया की में जाए एनू सवारिया की में जाए सिर्फ देखो ताहिए गुरू साव केंदे मौकम फोज हट ली रहे ए काम करो दो लो मों अंकार नी ए पंज जिड़े एलिमेंट्स वी ने जिन्नू आप आप तेज बाए प्रिथमी अकाशा आप केंदे पाणी तेज केंदे अग बाए केंदे हवा प्रिथमी तर्ती अकाश असमान ए जिड़े पंज एलिमेंट्स ने इनू आवा सवारिया की में प्रशन ए खड़ा होता है एक तुसी पाईवीर सिंग्जी दी संत काथा पड़े हो बहुत कमाल पहला चेप्टर है क देविच सवारन वस्ते जड़ा पहला देखो है परकरणी असी सोचांगे कि ये परकरण तो बार क्यों पामे कि आज दी विचार पौड़ी दी पहली तुकतों नहीं होईगी आज दी विचार पौड़ी दी सत्वी तुकतों आख्री तुकतों होईगी साध संगत मिल लखावेनू बहुत सोखे तरीके नल गुरु ग्रेंच साहब जीदी बाणी दे विच जेड़ा दर्शाय है ओ समझ लाँगे फिर सब कु सोख है फिर कुछ भी ओखानी है इथे तक क्या कि बुलिया रबदा कीप आउना इथों पुटना इथे लाउना इना सोखा भी क्या है हुन ए पंज दोख की में मिटाए जाना क्योंकि पंज दोख सिर्फ संगत दे विच आके बैलेंस कीते जा सकते पर ए संगत ओ है जिस संगत दे विच गुरु साब जी ने ए बक्षिश कीती है केंदे कि ए संगत इन्ने वडे पागानाल मिलिया तो आनू केंदे जिदा तु पागने कि जीदे करके आपन सारे इस सथ संगी कडिया दा लाहा अनन्द मांड रहें ए गुरु सभ़ जीदे बचन ने कि ए जीड़ा पागही ने है इन्नों ही मिल सकदी ए ते सिर्फ जीड़ा बक्षिया हुए है ए उननों दात मिलेगी ते कोटान कोड शुक्राना करिया करिए आपां जे संगत विच बैठ दियां बैठ बैठन दा एक एक पल शुकराने दा हुए कि बिन पागां साथ संग ना लब है बिन संगत मैल एठ हूँ दोख पैदा हुँँदे जे मैल पैदा हुँँद लगदी सरीर दे वेचे पाणी शुद है पाणी दे विच मैल पैगी the water is going to be contaminated पाणी मैला हो गया इसी तरह बोडी दे पांजतातने हवा पॉल्यूट होगी हवा मैली होगी शुद नी रही तर्ती दे उत्ते toxins इनेक होगे ने तर्ती मैली होगी है इनेक मैली होगी है पंजाब दी मालवे दी तर्ती ना मुराद cancer दी मिमारी तो ग्रस्त होगी है तर्ती करके तर्ती दे toxins करके तो अंदर तक toxins चले गए ने तर्ती दे pesticides करके वे हाव तो just this is just a subtle example to make us understand हुन गुरू साब कहने दे की सब तो पहली गाल मान दे विच बिन पागा सत संग ना लबै बिन संगत मैल पहली गल ए ते इस संगत दे लई पाई वीर सिंग जी दी लिखत सब तो पहला ओ जिकर कर दे है संत सवाया सिंग जी दा ए नाम भी हुन सानू चेते नहीं ओ दस दे संगत बारे ओ कहने दे सी कि तुसी एने वड़े पागा बाले हो रहा बहुत सेवा कर दे सी अमरальной सर्दे रैंड़े सी बड़ी कमाल दिये साखी सुनन वाली है पाईवीर सिंग जी नें अंकत की दिया कें अमरे सर्चे रहीं डहेंदे सी तरण अर जाके शवीर लगाँभरे भी सकसक संगत नो एई उक्देश कर दे सी कि तुसे वड़े पागावाले हो जिसकल संगत मिल दी है कि दूसरे वड़े पाग उने की दुरलब दे लिया है ते इस तो वड़े पाग ने की तुहनो ए मौका मेले है कि मर्षध नानक नो तुसे बैटके चिते कर देру कि इस ते न्state ला करते सी पहला ए दूरुलवद देह है तूसरा ए यस संगत है कि संगत पागानार मिली बड़े बड़े पाग ने तीसरा संगत मिली морṣad नानक दी गुरु नानक दी गुरु नानक दीया बाबारिया कहाणिया करन दी संगत व्यानी सी कर दे, देखो, ए उन साकी, صرف इना को हिसा सी साकी दा लेयना सी पर ए भी जिकर करिये कि पाई वीर सिंग और के लिख दे, व्यानी सी कर दे माता जी ने झोर पाया, जिए चलो जे करांगे ते nhi अपनी मर्जी नाल करांगे कि मैं अपनी बत्यीत करनी ते गुरू गुरू ते आ है, एहो जिवी सेखो इने, जिए अपनी सारी जिंदगी सेवा देविच सुमर्पित करते हैं कि संगत दी सेवा, संगत रूप दी सेवा और इस संगत दे वेचे, गुरू साव जी दी ए बक्षिश है कि सारियां वडियाईयां है क्योंकि इस संगत दे विच नाम दी प्राप्ति होंदी है ए है संगत बारी केंदे महमा सादू संग की सुनो मेरे मीता केंदे यदी महमा किमें दसी जाए केंदे यदी महमा दे बियान ही नी कीती जा सकती ये ते गुंगे की मिठे आई है किसी नो दस्या जाए संगत दा की आना दा उनों की दस्या जा सकता है उनों ते एही क्या जा सकता है पलिहा संगत दे विच बैठ संगत दे जहाज दे विच सवारो बाणी नो सोन बाणी नो गा सिम्रन कार गुरु गुरु जापु ते फिर तेनु आप पता लगेगा कि संगत दी बरकत की है मैल खोई कोट अग हरे निर्मल पए जीता हुन ते यह ते बक्षिश है ना कि ऐसी पगत गोबिंद की कीट हस्ती जीता हुन कीडा हाथी तो कीवें जित सकता है कीडी कीवें जितेगी कीडी है मन हाथी है हूम है एक तो पांच दोख विगड़े हो इने हुन इसी गालनू महमा सादू संग दी एक साखी मिल दी है कि संगर दिकी कि नहीं मैं मैं हुन एक सुलकनी अधा जिकर मिलदा है गरु बाबानिया कहानिया दे विच प्रोफेसर साहिब सिंग भी कर दी सुलकना καरे लो बाबानिया कहानिया चीं जिकर कीता हो थासा connection प्राइब यह एा जिकर अधार से हो बडày सोनना जिकर है बड़ा स आप आता है उत्वे गुरु साप जी दे ले उने वर्तिया तो केंदी सोनी दाड़िये चिटी पगी पगगे पग चिटी दस्तार सोनी दाड़िये चिटी पगगे अर्ज करां गुरु हर गो बिंद दे अगे नाम सुलखनी ते पेंड मेरा चबे मेह ने फली नू तू कोई सल लग गे ये ये बचन ने गुरु अर गोबीन साव मेर्ट कोई अलाद नहीं है ते मैंनू अलाद बत्षव आ ते गुरु अर गोबीन साव में देख वही मैं गुरु की सेंगणी आप तेरे पागाँ चे अलाद नहीं है, तू सबर कर, तू सबर कर, ते नराश होके गई, पर उन्हें संगत कर नहीं नहीं है, ते को संगत दी बरकत किन नहीं है, संगत कीती एक दिन संगत दे वेचे, बैचे बैचे उदे मांचे फुरना आया कि मैं गलसांची करा, कि मैं गुरू हर गोविन साफ जी को दा बात मंगनगी एथे सुनेया सब दाता मिल दियाने पर गुरु अर्गोविन साफ जी ए में नू कहिंदे कि तेरे पागांचे नहीं है ते उते संगत विच्चों ही फुर्ना उठिया थे कई इते आसकार लिग दे कि बाबा भुड़ा जी ने क्या कहिंदे पाई गुर्दास संगत विच्चों किसी सेखने क्या का कासे सुलखनी अ एड़ा वडामों का गवाई ने कहिंदे गुरु अग्गे तुW घ्ये सें गुरु तो उभन मंगरी सें गुरु तो बैंती अरजोई कर दी सी की गुरुद बख्षो ये गुरू के हिन्दा पागाँ चैनी तो गुरु नो कहना सी जे उत्थे नी लिखे ते हुन लिख दे लिखने दे तु ie है न बख्शिश दे गुरु ने करनी है पर होनी संगत दे जरी है देखो ये वी कला सी गुरु अर गोबिन साथ ने गुरु ने करनी करामात सारी है सिख दे उते पर संगत रूपतों हो के देखो पामे दे बड़े अर्थने साखी दे हुन उन्हें की कीता पर बरकत ते संगत विच्छों ही ओ कागज कलम दवात लेके तुर्पई जित्वों किते गुरु अर्गोबिन साभ लगण ते ए सक्ची गाल है हुन उस दिन एक दिन थोड़े दिना बादी गुरु अर्गोबिन साभ को ड़े ते निकले ते जान दे सारों केंदी के सोनी ये दाडी ये चिटी पगे सारों ने इलान किता कि अर्ज करा गुरु हर गोबिन दे अगे नाम सुलखनी पेंड चबबे ते केंदी मोहे ने फल नू कोई फल लगगे ते महाराज हिर साथ सुपाय केंदे केंदे ते नू क्या सी ना पाग घांचे नहीं है नहीं लिखिया पाग घांचे इस संगत दी मेंमा है संगत दी किर्प है कि संगत दे जरिये जिननू दात देनी है उन्हों संगत दे जरिये ही देनी है उन्हों संगत दो बिनान ही देनी है गुरु अर्गोबिन साथ पहला भी दे सकदे सी पर संगत कराउनी सी सिख को लो संगत दे विच्चों ही फुरना देना सी ते अज़ पाई गुर्दासी भी एही केंदे केंदे दुनिया दे कई कारज ने जिड़ा हो सकदा है मनुख अपने जतन दे नाल पूरा करन दी कोशिश करे पर ए ओ अपने जतन दे नाल करदा नहीं सिर्फ मानी करदा अपना करन वाला दातार है करन वाला प्रबू है ते ए गल संगत दे विच आके एहसास होंदा है नहीं ते सारी जिंदगी पंच दोख और अहंग रोग एदे नाली जियों जियों चल हैं चुब हैं दुख पावें ए चल दा है ते दुख पहुंदा है सारी जिंदगी एक कंड़ा चुबदा रहिंदा है पंच दोख दा ते अहंग रोग दा ते एक कंड़ा किमे मिटे एक कंड़ा किमे दूर होई एक दुख दोख किमे हटे अहंग रोग दा भी ते एक पाई गुर्दास जी केंदे साध संगत मिल अलख लखावा है संगत दे विज आके अलख की में लखाया जाए ओधी विचार कीती है हुन साध संगत दे बड़ी बहुत विसमादी बड़ी बख्षशान है गुरु नानिक साभ महाराजी तों कारकर अंदर तरम साल होगा केटतन सदा विसोगा एवी जिकर करता कि उत्थे सचे नाम नूते होना है शवद नूते होना है सोदर आरती गावी है एवी जिकर करता ते रात दा सोहले दा विज जिकर करता ते अम्रत विले जाप उचारे दावी जिकर करता गुरू के सिख आध काल तो ही गुरू साव दे काल तो ही संगत विच जुड़े ने एदे विच कोई भी दोराई ने है क्योंकि संगत दिया जिनियाक साखिया आप मां कड़िये एचों तक संगत दे पर्थाए गुरू अरजन साव महराजी संगता दे राती जोड़े चार दे सी मुठा चापी कर दे सी गुरू अरजन साव जी महराज गुरू अरजन साव जी पर्थाए कई साखिया ने गोईंदवाल साव दिया कि संगत दे लिए अपना आप कुर्बान कर देना गुरू हर्राय साभ महाराजी पहाडी राजी है जे गुरू हर्राय साभ जीनू मिलना उन्दे सी उन्हानू बार मिल दे ते सिखानू अंदर दरबार दे विच परे संगत गुरू का रूप है संगत गुरु का रूप है संगत लई कदी भी क्योंकि संगत विच संगत हर प्रभ वस्य जी हो गुरु तेग बादुर साब महराज जित्थे जित्थे रहे ने उन्हाने खुले तौरते संगता नो दर्शन दिते ने क्योंकि जिधे रहने गुरू तैग वादूर साब उत्छे ऑबंदगी दे विच लीन रहने किस तरह जिस तरह पारा एक पारा कमल दे फूल दे विच अपने अनधनों माढ़गा एक रसनों पपुझदा है तो उसी आज जिते मर जी गुरू ते एक बादुर साब जी दे इस्थान ते चले जाओ बाबा बकाला साब तो लेके पामे नांदपुर साब दी तर्थी ते चले जाओ पामे असाम चले जाओ पामें इस तर्थी ते जिन्ने थाँ हैं तो आनू गुरू ते एक बादूर साब जी दे स्थान ते पौरा साब जरूर मिलेगा जरूर नांदपुर साब पौरा साब ओ स्थान है जित्थे कश्मीरी पंड़त पहुंचे ने कि गुरू ते एक बादूर साब बक्षिश करो पर गुरू साब लई ओ जात पात तरम खिता नहीं है गुरू लई ओ संगत है गुरू लई ओ संगत है गुरू ते एक बादूर साब की संगत आई है ति उस वेले पंड़तियानियां में आई सी ते गुरु तेगबा दूसाब जी ने क्या कि जाओ बचियो कार जाओ सिर्दे के साथ बचावांगा मैं इस बुजरे देश दे दीवे अंदर तेल अपने लवदा पावांगा मैं पाया तेल लवदा ताईयों पारत वर्शदा बाग फल रहा है आज भी हिंदू मंदरा दे दियां अंदर तेल गुरु तेगबा दूसाब जी दा बल रहा है लव जिड़ा है क्योंकि उन्हा ने नानी कीती कि संगत रूप जे विच संगत हर प्रभ वसाजी है और कदी भी गुरु भोबिन सिंग महाराजी जिते गएने संगत दा सच नाल ने पामे ओ नन्दपुर साब दी तरती है जद उनान गुर्टा गदी मिली 9 साल दी उमर दे विच मामा के पांच चंद नाल ने सारे ने फिर पामे पंगाणी दा स्थान है पौंटा साब दी तरती है संगत जमना साव दे कंडे बैठती सी छोटे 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 बच्यानों भी संगती ता उरते प्यार दिन दे सी गुर्गोबिन सिंग माराज पगगां तक दस्तारां तक सिखां दे सी उस तो बाद पावें उना दा सफर चुबी रही सुर्थ प्रब चर्नन मैं गुदावरी तक दा आया गंगा तो लेके गुदावरी तक दा पटने तो लेके हजूर साब नदेड तक दा ति गुदावरी दे कंडे संगता दा ठाठा मारदा हुए संगत नो बढ़ीयां बक्शिशा दे ति ता तिपाई गुर्दाजी केंदे कि संगत मिल अलख लखावे हुन अलख लखावे की है अलख है जिन्नों लख्या नी जा सकता जिड़ा प्रभु है जिड़ी साड़ी मत तों बार है क्योंकि उन्नों गुरु गोबिन सिंग साहब महराज केंदे चक्र चिन और बरन जात और पात नहीं जाए ना ओ दिखदा है ना उन्नों देखिया जा सकता है ना कोई चक्र है ना कोई चिन है जात पात तों भी पर परेने जात पात भी नहीं है चक्र चिन और बरन बरन भी नहीं है जात पात भी नहीं है कि कि में फिर उनों अपड़िया जाएगा कि में लखिया जाएगा चक्र चिन और बरंजात और पात नहिंजा रूप रंग और रेख पेख को कहना सकत कि पर जिड़ा अगला लफज है ना अच्छल मूरत अनपाव परकाश ए है अलग लखाउना एनू अलग लखाउना है कि जेड़ी मूरत साड़ी दिखते पसारे पाव साड़ी मत तों गुरू बारे आपा नहीं मिना सकतके कि तुम दाते ठागुर प्रतपालक, नायक, खसम इस सारा कुझ है दातां देनवले भी हो, ठाकुर भी हो, नायक भी हो, खसम भी हो की की कहिए जेवा एक कमन गुन कहिए बे शुमार बे अंत स्वामी तेरो अंतना किनो ले कमाल एकरामात कायम करीम रजा बक्ष रोजी रहा कुन रही के बे गुनो बे चुनो बे नमू के मैं बियान करिए की मत दे विच आउंदे ही नी अपड़े जानदे ही नी ते फिर जोगी लोग की कांधे असिय पड़ ले ते गुरु नानिक साहरे वह रहाज पलियो किमे अपड़ ले केंदे जी इडा पिंगला सुख मना तुरी बैनी तो अपड़ ले ते गुन Bartik का पौचा इत्रस अम्यों चुवाई है सहज रंग रच रहे है बाबा मन मत वारो नाम रस पी गए एवला रस पहला पहला एवला रस चड़ो जड़ा कूड़ा रस तुसी पींदेओ नशा करके कुजी कंटे तुसी केंदेओ इडा पिंगला सुखमना इडा ते पिंगला दो पिंगला एक गुरु नानक साब महराजी दा शबद है गुरु साब केंदे सुखमना इडा पिंगला बुजय ता जा अलख लखाव है केंदे ए बुजया जा सगदा है जिब परमातमादी बख्षिश होई पर अगली तुक देखो एक तुक एदेती सिद्धान दे सामने के केंदे सुखमना इडा पिंगला बुजय जा अलख लखाव है पर केंदे नानक एह ते उपर साचा सत्गुर शबद समाव है सारी गाली मुकाती केंदे तो आडेले यह तेन नाडियाने गुरु नानक साब केंदे एह ते उपर साचा सत्गुर शबद समाव है केंदे एह त अज दी विचार इत्हूं अराम होनी है जिस विचार दी विच क्योंकि लगणी ये बिखम है पर बिखम है नी क्योंकि इनू बिल्कुल सपष्ट करता गुरु नानक साथ जी दी बानी ने खोल के रखता दात पहली अलख दी क्योंकि इस अलख नू लखाउन वस्ते हजारां सालां तो जतन कीते जारेने पाई गुर्दास जी कहन दे ए जतन गुरु नानक दे कार्चे खेन दे विच हो गया ए है अनहद बानी पुझी संतन हत्राखी पुझी जिदे कोल ए चाबी है उदे ले ए जतन नी करने पहनगे कि ताला किमे खोल लिया जाए जी दे कोल कुझी है उदे कोल जुगत है ताला कुलन दी ए सर्वन करो सारे एकवरी रसना पवित्र करके आखो जी सतनाम सिरी एकवरी फिरा खो जी सतनाम सिरी चरण कवल मकरंद रस हुए पवर लेवास लुबावे किने संगत दी मैं मा एहु जी मैं मैं जिस तरह एक पौरा कमल फुल दे विच फुल दे विच आउंदा है रस नु मानन वस्ते पर ओर रस मान दे मान दे बिलकुल इनाक रस दे विच मिच जान दे कि पावे वो फुल बंद हो जाए हा नेरे दे विच वो पौरा अपने आपनू कुर्बान कार देंदा है ते पाई गुर्दास जी केंदे इमें कि जिस वेले तुसी गुरू का जस दायन करोगे गुरू के चरन कमलानू तुसी त्याओगे केंदे एक अपह रस एक अमिट रस एक अजित रस तो अडे मान दे अंदर आउना शुरू हो जाएगा चरन कमल मकरंद मकरंद केंदे रस नो केंदे ए रस एहो जा आना शुरू हो जाएगा जिस रस दे नाल तो अनू सारे रस पुल जाणगे सिफ्ती रता सद वेरागी जुया जनम नहार है कहो नानक सुन पर्थर जोगी खीमा अम्रत तार है एवला अम्रत तारा रास एवला अम्रत रास एवला पर एवला रास उथूं आएगा जिन्नों गुरु साब केंदे बानी बिरलो बिचार सी जे को गुर्मुख हुए गुर्मुख तारी वली अवस्था जे चरन कमल मकरंद रास हुए पवरला वास लुबाव है क्योंकि कमल दे फूल दी फूल दी जड़ी वाशना हुं दी है ओ उन्नों आकर्षित कर दी है ते गुरु का हर जस कीर्तन गुरु का नाम गुरु का हर जस संगत नू लुबान दै संगत ओ तलब दे विच उठके जित्हे मर्जी हुए पावे काबुल दे विच बैठा हुए आसे खै ओ हर मंदर साब गुरु अरजन साब महराजी दे चरना जे आके नत मस्तक हुं दै पावे गुरु के सिख तर्ती दे जेडे मर्जी खिते दे बैठे ने हुन देखो गुजरात दी तर्ती गुजरात दा एक छोटा जा खिता जिन जिदा नाम है बेट दौर का कृशन दी नगरी उनों के आ गया कृशन जी उत्थे दे राजे सन हुन बेट दौर का दी एक छोटे जे पिंड विचों जी थे आज भी तुसी चले जो सिर चार पंच छे सतक साल पहला दास उत्थे गया सत साल पहला उस पिंड चे थे लागे वाले पिंडा चे बिजली भी नी सी कोई सड़क दा रस्ता नहीं है उस बेट दौर तक तक जान ले गुजरा एम दा बात तो कुझटा एक सो किलो मीटर दा सफर उस तो बाद बेड़ी तो सफर है पच्चिक मिनट दा हुन ओ इननक रिमोट एरिया हद होगी कमाल होगी हरानी है मिल दी है कि गुरू गोविन सिंग साब महराजी दा हुकम पंजाब दी तर्ती तो नंदपुर साब तो उठे बेट दौर का कि मैं पहुंच गया ओ थो पाई मोखम सिंग उठके आई नहीं है एनू क्या मकरांद रस कि गुरू दी जड़ी ए एक वास है ना जड़ी खुश्बू है गुरू दे पाऊ दी गुरू दे प्यार दी उदेले इस सिख कित्व में उठके आ सकता है किस वेले भी दातिय साइब संधिया क्या चले तिस नाल एक जगंदिया नाल है न एक सुत्या दे उठार जिदे होते है बक्ष जिन्नु ए खश्बू आजे जिन्नु ए रास लगजे उन्नु सुत्य नू उठा के लह चल दा अपनी संगत दे बेच जे नहीं ते फिर नहीं सही दूसरी गल जेडिया एदिया नो देखो पावे पाई मोकम सिंग जी दे जेड़े परिवार नू इना दे दादे पर दादिया नू गुरु नानक साभ महराजी मिले सी जाके उस सर दी दे कपड़े तो उनदा कामसी इना दा तो भी दा हुन ओ जीड़ी गुजराद दी तर दी इमें नो एथी गुरु मुक प्यारे मिले सन जिना ने गुरु नानक साभ महराजी दी जेड़ी आप उस दिन साखी सेयद पिथी पाल हो रहा दी आप संगता दिन अलसान जी की तिसी की गुरु साभ जिस सरा हो थे मक्के पहुंचे है ओ सफर गुरु साभ ने गुजराद एक पाकिस्तान वाला गुजराद नहीं है एक पाकिस्तान ची भी गुजराद है एक गुजराद एमदाबाद वाला जेड़ा इस गुजराद तो गुरु नानक साभ महराज ओ किलावी आज मौजूद है जिस के लिए दे विच गुरु नानक साहब महाराजी ने चरण पाएने उस समेधी रियासत दा बिलकुल एन ओ कंडे ते है जुनागरदा वी स्थान है जिथे गुरु नानक साहब महाराजी ओथों महाराजी ने जहाज दा सफर कीता है पाणी दे ओथों वाया समुंदर गुरु नानक साहब महाराज पाई मरदाना जी दे नाज ए मिडल इस दे विच पहुंचे ने एजिया पैसफिक दा उननाने उस पाण सिदा सफर कीता है एथे ही इननाने पाई मोकम सिंग जी दे परवार नू बक्षिशा दितियां सी ओन ए जिस वेले सन्या पहुंचया गुरु गोविन सिंग साहब ने बुलाया है देखो ओन एक तुक पाई मोकम सिंग नाल की में मिलेगी चरण कवल मकरंद रस होई पावरल है वास लुपाव है वास आई अवाजा आया कि गुरु ने बुलाया है गुरु कमल दा फुल है सेख पावर है पावर है मकरंद दी खुशबू नू उस रस नू मानन वस्ते पाई मोकम सिंग जी बेट द्वार का तो उठके नांडपुर साव जान दे ते फिर पावरे दी तरह कमल फुल दे रस दे विच अपने आपने आपनू कुर्बान कर दे पाई मोकम सिंग जी चमकौर दी गड़ी दे विच शीद हो जान दे फिर मोड के नहीं गए कार इह है जीवे पौरा अपने आपनू निशावर शमातों एक परवाना कुर्बान हो रहा है गुरू का सिक गुरू तो बलहार जा रहा है फिर मोकम सिंग जी मोड के नहीं गए अपने कार वापस फिर गुरू दे होगे कि गुरू होन बस तो आड़े तुसी रखो होन राख प्रभूपा मैमार अगला जड़ा जी करें इडा पिंगला सुखमना लांग त्रिबेनी ने जिकारे आवे दुनिया दे रोले ने इनू बहुत क्योंकि देखो पाई उनानु पता सी कि एना विशियां दे गल करनी बहुत जरूरी है ए विद्यक अदारा है साठा ए ए शाड़ा चट साल है ए गुरू दरबार इस नौट लेस देन इनुनिवरस्टी वी यह जिस नोट जिस तौकिंबाब पार एक्सिलेंस आपा इनिक गुजियां का ला इथे बैक कर लें दे आ गुरु शबत दी विचार दे विच कई वरी उनिवर्सटी विद्य कद्यार याची दिए होंदी सच्ची नहीं होंदी क्योंकि ओ मादा नहीं नहीं है साढ़े कोल की युनिवर्सटी दे विद्यार्थिया नाल भी एग अला होने ते गुरु दी बक्षिश होंदी है कि ए पेद गुरु आप बक्षिश करके संगता दे चरना दे सदके खोल दे क्योंकि कई है कि विद्वान सज्जन आप संगता दे नाडा के पेद खोल देने बानी दे और जिस विले ए पेद खोल देने ते पाई गुर्दाजी नो एह है दे लम्मी नदर ने हाली है कि एदे उते होन गियां एड़ा, पिंगला, सुखमना ते गल्ला होन गियां हुन ए तेन नाड़ियां इनो त्रिबैनी भी किया गया जिते तेन नदियां दा मेल होन दै प्रियाग इनो किया गया तुसी पटना साफ जान दे हो रस्ते चितानू अलाबादी तरती ते तुरी बैनी परियाग मिलेगा इस परियाग दे बारे बैनी जी ने जिकर भी कीता है इडा पिंगला और सुखमना तीन बसा एक थाएं बेणी संगम ते प्राग मन मंजन करें ते थाएं संतों उहां निरंजन राओं में पर ए उत्थों टपन तो बाद है इस अवस्थानू पार करन तो बाद है जिन्नू गुरु नानक साबने इस पश्ट करता सुखमना इडा पिंगला बुजय जाँ अलख लखावै नानक एहते उपर साचा साथगुर शब्द समावै उन इस त्रिबैनी ते जिते गंगा जमना ते सरस्वती इस तिन नदियां मिल दियाने इन तिन नदियां दे मिलापनू जिते परियाग त्रिबैनी क्या जन्द है इस तर्थी ते सनातन तरम दे लोकाँँ दा सब तुंपवितर स्थान है सब तुंपवितर उप एथे शनान करन जान दे पर पगत बेनी ची कहें दे बार जे शनान है कहें दे अंदर दी त्रिबैनी दे विच्चों में शनान कर लिए उन किना का फर्क है दुनिया सारी चली है नावन चले तीर थी मन खोटे तर्ने चोर एक पौलती नाते हां दो ये पाच चड़ी है खोर एक ते महल असी लाली की चलो इस मन दी महल लाली गुरु साब केंदे दूसरी महल हो महली चड़ाली दो ये पाच चड़ी है दूजी महल चड़ाके आए लालालाला कराया हून असी शनान हून होगे पाप सारे साल दित तो लगे गुरु साब केंदे एक ही खेड है ये नहीं हैंदे शनान ते अंदर दए अंतर का तीरत मलना हो और एदे बारे सप्षट कीता कदी गुरु ने बक्षिश की ती न तीन न थे क्योंकि जोग मत एक एंदा सी कि एडा पिंगला ते सुफ मना ए तीन नाडिया ने पर गुरु साफ गुरु नानक साफ जी ने एक बक्षिश कीती, वो बक्षिश कीती कि गुरू का सिख एथी नहीं फास सकता सिर्फ एदे चकराँ चे नहीं है कि एक पासे चंद्रमा, एक पासे सूरज, ते उत्हों सुर्थ लंगेगी, गुरू साब ने कहता, तो अनू सिद्धा खजाना देता तुसी त्यान दे विच बैठो जाब करो संगत रूपी बैठके जाब करो तो आड़ी सुर्थ सिद्धी उस निरंकार के देश जाएगी एदे एदा ते पेहती नहीं रिया ते पाई गुरुदास जी ने कहता कें दे इडा, पिंगला, सुखमना, लंग केंदे ए ए ते प्लाटफॉर्म ए ए स्टैंड ए स्टॉपेद सिखादा नहीं है ए उना दे जिनाने गंदरब नगरी दे विच गवाचन है ए सिखादा नहीं है ए ए पाव सिर्फ उना दा की पाव है गुरु साब केंदे कि साच्चा सत्गुर शब्द समाव है गुरु का सिख शब्द दे विच समाए ए साच्चा गुरु के सिखदा ए नहीं है अगली साहे साहे मन पमन लिव सोहंग हनसा जपै जपावै साहे साहे एक एक सा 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 सिम्रो गोबिंद मन अंतर की उत्रह चिन पाई गूर दा समाल्दा दमना बर्था जाए ए है साहे साहे एक एक सा आफरी ब्रेथ इनहेलिंग एकसेलिंग पै गुरु दासि चैंदे एक एक सा साहे साहे मन पमन लिव मन नू पौण दी सवारी कराओ मन जिड़ा है क्योंकि मन पमन करके विकारां चे फ़स्द है सा अंदर जान दा है हजारां करूडां विकार अंदर आजन दे फुरने सा बार जान दा है फिर सा अंदर आन दा है फिर कई नवे फुरने आजन दे गुरू साब किन दे जे सा अंदर आन दा है शा अंदर आउन दे नाल शबद लादो शबद लाग जे तो अड़े शा दे नाल बानी लाग जे तो अड़े सा दे नाल फिर फुर्णे ती जगा गुरु की बाबाणिया, कहाणिया इस मान देविट जान साहे साहे मन पवन लिब सोहंग हंसा ये दी विचार मैं कार चुका सोहंग हंसा ये आज कठे आगे पहला भी जिकर कीता सी सोहंग ते हंसा ये एक कोई लाफज ने सोहंग बढ़े हैं सससा ते हाहा ते हंसा बढ़े हैं हाहा ते सससा सिद्धी जी गाल है सोहंग दा मतलब सों ओ ते हांग दा मतलब मैं ते हांसा दा मतलब मैं ते ओ अनु गुरू साफ कहने लिए इमें सिमरन करो कि पेडी मिट जाए सोहंग हांसा जप जप आवाए इनु मंतर दा जाफ ना समझ लेओ ए ओ नी इनु क्या इमें जपो जी में बाणी कहने लिए तो ही मोही मोही तो ही सोहं हंसा सोहं केंदे तो ही मोही तू ते मैं हंसा केंदे मोही तो ही तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा केंदे जी में जाल दे विच्छों तरंग उठ दिये तरंग दे विच्छ समा जां दिये केंदे इमें कि जब हम होते अब तू ना ही जब हम होते तब तू ना ही अब तू ही मैं ना ही हुन मैं नहीं रहा गुरू नानक साहब महराजी ने ए जुगत दिती सिमरन कर दी की एकमिक हो जाईए सोहंग हनसा बन जाईए तत निरंजन जोच सवाई सोहंग पेदना कोई जीयो अप्रम प विच एक में खूजो सिम्रन करदे करदे उदा रूप बन जो बंदगी दे विच इन एक जुड़ जो कि उदे सारे कुन आजन सुक सागर चरनार बिंद वाई गुरू अच्रज रूप अनूप लिव गांद सुगंद अवेस मचाव है कि अच्रज रूप उदा उदा अच्र जरूप नूँ उदे ग्यान तो प्राप्ट किता जा सकता है जिस दिन ओप्रभू अंदर हिर्देदी सेज़ दे आके बैठेया सुर्थ मैंना सुर्थ रहो ओ त्यान मैंना त्यान रहो ग्यान मैंना ग्यान रहो गात मैंना गात है जिस ग्यान ते इनक मान करीदा सी इनक बाद भी बाद करीदे सी जिस दिन दर्शन होए इस सब पिछे रह जाएगा सब मिट जाएगा दर्शन देखा थी सुद की ना सुद रही बुद की ना बुद रही मत मैंना मत है सुर्थ मैंना सुर्थ आओ त्यान मैंना त्यान रहो ग्यान मैंना ग्यान रहो गात मैंना गात है तीरज को तीरज गए हो तीरज जेड़ा है पहला आपा तीरज लही फिर दे सी कि आपा बड़े संतोखियां कि अंदे संतोख दाते गुरु दे दर्शना तो पता लगदा है कि संतोखी कोन है तीरज को तीरज रहे हो रत मैंना रात रही हुन ए रत की है गुरु गोबिन सिंग साहब महाराज एक रती बिन एक रती के रतियां चल दियां सी पहले रतियां साधी करंसी सी पुराने समें दे विच कही सो साल पहला दी गाला है रती के अधे की पाया है के अधे रती पाया है दा कि मालब बिल्कुल टके जिन तो टोंवी थल ले ते गुरू कोबिन सिंग साफ केंदे एक रती बिन केंदे जिस दिन तेरा और उस पर मातमादा मलाप नहीं होया केंदे एक रती के केंदे एक रती भी कीमत नहीं है एक रती बिन ओदे विच मिले तो बिना एक रती के चिनैंभ नहीं हैगया वो दे विच्छों मिले बिना ते पाई गुर्दाज जी कहμεं जिस दिन ए दर्शन होए रात में ना रात रही पाथ रात पाथ है पाथ कहने पती नू के पती वाही गुरू दे विच पाथ कें दे इजटनू कें दे होन साधी इज़त एक रूप होगे फिर अदबुद परमदबुद बिसमय पिसम अस्चर्ज अस्चर्ज रूप अनूप लिव गंद सुगंद अमेज सवाव है इस सरीर दी हेंग दी जीडी बाबा शेक फरीद केंदे की हेंज की एदे अंदर मुश्क है पर केंदे एदे विच नाम दी सुगंदी वी है केंदे ओ हेंग दूर होके विकारा दी ते नाम दी सुगंदी अंदर समाएगी सुख सागर चरनार बिंद सुख संपट विच सहज समाव है हुन सहज दी अवस्था आएगी सिख दी जिन्दिगी देविच हुन दूखते सुख पर बावत नी करनगे लोकादियां तरिशनावाँ वालियां बिर्तियां पर बावत नी करनगें हर वे ले इस सुख रूपी सरोवर समुंदर दे डूंगे थड़े देविच क्योंकि जिन्नाचर तक उत्ते ने लेरा ने डावा डोल है जिस दिन समुंदर दे शैलो डीप चले गए उस दिन एकांत है सहज है पाई गुर्दास जी कहें दे सहज पैदा होगा गुर्मुक सुख फिल पिरमरस देह बिदेह परम पद पाव है हुन इस दे तों बिदे होन दी जुगत है क्योंकि दे दे नाल ही सारे दुख सुख ने जिस दिन दे तों बिदे होगे हुन कंचन माटी माने है कंचन माटी माने नह निंदिया नह उस तक जा कै लोग मोह अब माना कुछ भी ने काम करोते काम करोद भी हटा देता ते ये थे सब कुछ अतीद करता साद संगत मिल अलख लखावे पर एदी शुरुआद गुर पर साथ तो होनी है आउना शुरुआद मकरंद तो शुरू होके सहज अवस्था तक है पर एस सारा कुछ गुरु के शबद रूप दे विच्टाप के ते आके उदी संगत करके ताईयों पाई गुर्दास जी एकेंदे कि ए अलख नू लखावन वाला था संगत ऐ गुरु नानक साभ महराज गुरु अरजन साभ महराज केंदे कि ए पाग हीना नू नहीं मिल दी ए वड़े पागानू मिल दी है इस पाग दे आपा बहुत वड़े मुबारिक बादा कि सानू सद्गुर जी ने संगत बख्षी तनवद आप सानिया ने मान प्यार दा पुला चुका दी खिमा फते बलाओ जी वाहिकुर जी का हरसा वाहिकुर जी की प्यार जी वाहिकुर जी वाहिकुर जी वाहिकुर जी की